श्रीमती रेशम देवी के 86 वे जनमोचा उपर RDNC मित्तल फाउंडेशन ने तीन दिवस्य कारेक्रम के अधरगत आज फाउंडेशन के गोद लिये राजके उच माधमिक रेलबिस्ट्रेशन स्कूल में एक से पाच कक्षा ततर ऐसे चातर चातराइं जिनके पिता का साया पूनम गोयल, कारेक्रम अधर्श मित्तल फाउंडेशन के डॉक्टर स.C. मित्तल, स्पेशल गेस्ट के रूप में पार्शच श्रीमती शशिकला, रामकिशन तथा मित्तल फाउंडेशन की आज इवन ट्रस्टी अलका मित्तल थे सभी अतीतियों को माला, शॉल एवं सभी पूर्शों को साफा प्हाना का स्वागत किया गया, कारेक्रम के शुर्बात गनेश एवं सरस्वती मूर्ती पर माले आरपन एवं दीर प्रजलन के साथ की गई, स्वागत उत्बोधन प्रिंसिपल मनी रामनी किया, उन्होंने स.C. मित्तल का आभार व्यक्त करते हुए धन्यवाद दिया, विशेष्ट अतीति मुखे शिक्षा जिला अधिकारी पूनम गोयल ने डॉक्टर स.C. मित्तल का उधारन देते हुए कहा कि राजस्थान के एक मातर चिकित्सक हैं जिनको लगातार राजस्थान सरकार शिक्ष सेवाकारे किये हैं, डॉक्टर मित्तल अपना समाजिक सरोकार भैतरीन तरीके से निभा रहे हैं, उनकी सेवाकारे करदी की शेली अद्बुद है, मैं डॉक्टर मित्तल एवं समस्त मित्तल फाउंडेशन को बधाई देता हुँ, कारेकरम वर्धिक्ष डॉक्टर S.C. मित् रेशम देवी के सियासी वे जनमोच्षव पर तीन दिवसी कारेकरन के अंतरगत, आज 10 दिसम्बर को रेलवे स्टेशन स्कूल में स्वेटर वित्रन कारेकरम, कल 11 दिसम्बर को माता के जनमोच्षव पर इंदीरा रसोई में तो पैर का खाना, तता बिजली का रिस्तित वि यूजित करवाने के लिए स्कूल प्रिंसिपल एवं समस्त स्टाफ को धन्यवाद देते हुए कहा, कि इस स्कूल में हर संभवकारे आगे भी हम करते रहेंगे, कारेकरम में पार्शत शशिकला, रामकिशन ने भी अपने उद्बोधन में डॉक्टर मितल एवं उनकी आज रेसम देवी नानक चंद जो ट्रस्ट है, उसकी तरफ से डॉक्टर मितल ने आपर रेलवे स्कूल में बच्चों को स्वेटर वितरन किया है, खास्तोर से जो अनात बच्चे हैं इनका कोविड में जिनके पेरेंस नहीं रहें, बच्चों के साइधार की आज करिकिन र शांदार काम किया है इनके टीम में, कास्तोर से डॉक्टर मितल कुछ बहुत सामाजिक सरोकारों से जुड़ेवे हैं, उसके साथ जो इनके प्रवंदन का काम देखते हैं, गिरीजी, वो भी बहुत शांदार तरीके से, हम लोगो ने मिल करके पहले भी काम किया है, आगे भ स्कूल हमारे बहुत दिल के करीव है रेल्वेस्टेशन स्कूल और इसमें पिछले दस वार्शों से हम काम कर रहे हैं तो आज हमें लग रहा था सर्दी शुरू हो गई है तो बच्चों को गरम जर्शियों का वित्रण हम करना चाहरे थे तो करीव 200 बच्चे 600 बच्चों के जर्शियों को वित्रण किया है और कल हम इंडरा रासोरी में बोजन की विवस्टे करा रहे हैं शाम को बिजनी सिंस्तान में करा रहे हैं और पर्शू खुदनपरी स्कूल में भी 200 सहथिक बच्चों को जर्शियों के कारिक्रम किया जाए यह तीन दिवस का कारिक्रम है और इसमें आज हमारे पीच में एलियम साथ पदा रहे हैं प्रतम सुझी शेखाव साथ और बियो मैडम है को नम गोएल जी यहां के पार्शा ने शाशिकला जी और हमारे गिरी जी एलकाजी और सब यहां के पीच्चे सोटें स्कूल साथ हमा हमें खूशी है हमारे फांडेशन को और हमारे सभी टेस्टियों को खूशी है कि यदि हम शिक्षा के चीतर में काम करें तो बहुत उन्नती हो सकती है स्कूल का नमंकर बढ़ सकता है स्कूल के quality of education बढ़ सकती है जो सरकार का mission है holistic education जिसमें शिक्षा भी हो ठेल भी हो इनना साथ लेकर चल सकते हैं तो मैं तो सभी भामाशाओं से निवेदिन करूंगा कि शिक्षा के चेतर में जितना अधिक सभी काम करें और इस्वर जितना आप देंगे उससे अधिक आपको मिलेगा मैं तो अपना को इन समझता हूं कि जो कुछ दे रहा हूं मुझे मुझे लग पहली से पांच मी तक और जिनके पेरेंट्स नहीं है उनको स्वर्टर बित्रण का कारे किया है डॉक्टर मितल हर साल इस तरह के कारेक्रम करते हैं और ये कई बार राज्यस्तर पर भामाशाओं से सम्मानित हो चुकि हैं और ग्रीज जी भी राज्यस्तर पर भी और योगदान पर मिलता है और प्रेरख सम्मान तीस लाग से अधिक योगदान पर मिलता है तो मुझे बहुत खुशी है कि इस तरह के भामाशा और प्रेरख इस स्कूल से जुड़े हुए हैं और इन्होंने कही काम किया है